हेलो दोस्तों, welcome to crazy study IQ. मैं आज के इस वीडियो में भारतीय संविधान के राज्य व्यवस्था के महत्वपूर्ण प्रश्नों का part 2 लेकर आया हूं। और इसके पहले वाले वीडियो में मैं पार्ट वन लेकर आया था, जिसमें एक से तीस प्रश्नों को जो है किया था। और आज के इस वीडियो में हम तीस से साठ प्रश्नों को करेंगे, जो कि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों, ये भारतीय संविधान के राज्य व्यवस्था के सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है, जो कि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाने वाले प्रश्न है। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन के बटन को जरूर दबाएं। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। दोस्तों, पहला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर तीस, भारतीय संघ की राजभाषा क्या है? भारतीय संघ की राजभाषा क्या है? तो आंसर होगा हिंदी। क्वेश्चन नंबर इकतीस, संविधान में प्रथम संशोधन कब हुआ? संविधान में प्रथम संशोधन कब हुआ? आंसर होगा उन्नीस सौ इक्यावन में। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, विश्व का सबसे लंबा लिखित संविधान किस देश का है? विश्व का जो है सबसे लंबा लिखित संविधान किस देश का है? आंसर होगा भारतीय संविधान। भारत का जो संविधान है वो विश्व का सबसे लंबा लिखित संविधान है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, भारतीय संविधान का निर्माण एक संविधान सभा द्वारा कितने दिन में किया गया था? भारतीय संविधान का निर्माण एक संविधान सभा द्वारा कितने दिन में किया गया था? आंसर होगा दो वर्ष ग्यारह महीने और अठारह दिन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौंतीस, भारत का पहला आम बजट उन्नीस सौ बावन में किसने प्रस्तुत किया था? भारत का पहला बजट आम बजट उन्नीस सौ बावन में किसने प्रस्तुत किया था? उत्तर होगा P K Shanmukh Shetty. Next question है क्वेश्चन नंबर पैंतीस, भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद को संविधान की आत्मा के नाम से जाना जाता है? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद को संविधान की आत्मा के नाम से जाना जाता है? आंसर होगा अनुच्छेद बत्तीस को। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, प्रधानमंत्री का सचिवालय किसके अधीन होता है? प्रधानमंत्री का सचिवालय किसके अधीन होता है? गृह मंत्रालय के। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, भारत का मैग्ना कार्टा संविधान के किस भाग को कहा जाता है? भारत का मैग्ना कार्टा संविधान के किस भाग को कहा जाता है? उत्तर होगा भाग तीन को। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, जब भारत स्वतंत्र हुआ उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे और किस पार्टी की सरकार थी? जब भारत स्वतंत्र हुआ उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे और किस पार्टी की सरकार थी? तो उत्तर होगा क्लीमेंट एटली और लेबर पार्टी की सरकार उस समय ब्रिटेन में थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनतालीस, संसद के तीन सत्र कौन कौन से हैं? उत्तर होगा तीन। संसद के तीन सत्र हैं, बजट सत्र, मानसून सत्र और शीतकालीन सत्र। क्वेश्चन नंबर चालीस, दो बार राष्ट्रपति निर्वाचित होने वाले भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? दो बार राष्ट्रपति निर्वाचित होने वाले भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? आंसर होगा doctor Rajendra Prasad. Question number इकतालीस, भारतीय संविधान किस दिन लागू हुआ? भारतीय संविधान किस दिन लागू हुआ? उत्तर हो जाएगा छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को।
क्वेश्चन नंबर बयालीस, राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन तैयार करता है? राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन तैयार करता है? तो उत्तर हो जाएगा केंद्रीय मंत्रिमंडल। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, कौन ऐसे राष्ट्रपति निर्वाचित हुए थे जिन्होंने कांग्रेस का स्पष्ट बहुमत होते हुए भी निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में चुनाव में सफलता प्राप्त की? तो उत्तर होगा बीबी गिरी। पूरा नाम बराहगिरी वेंकटगिरी। बराहगिरी वेंकटगिरी ऐसे राष्ट्रपति निर्वाचित हुए थे जिन्होंने कांग्रेस का स्पष्ट बहुमत होते हुए भी निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में चुनाव में सफलता प्राप्त की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौवालीस, ऐसे राष्ट्रपति जो एक बार चुनाव में पराजित हुए तथा बाद में निर्विरोध निर्वाचित हुए। ऐसे राष्ट्रपति जो एक बार चुनाव में पराजित हुए तथा बाद में निर्विरोध निर्वाचित हुए। उत्तर होगा Neelam Sanjiva Reddy. Next question, question number पैंतालीस, भारत के कौन-कौन राष्ट्रपति पूर्व के उपराष्ट्रपति के पद पर नहीं रहे हैं? भारत के कौन-कौन राष्ट्रपति जो है पूर्व उपराष्ट्रपति के पद पर नहीं रहे हैं? उत्तर होगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, फखरुद्दीन अली अहमद, नीलम संजीव रेड्डी और ज्ञानी जैन सिंह। ज्ञानी जैल सिंह ये जो हैं भारत के राष्ट्रपति जो हैं इसके पहले उपराष्ट्रपति के पद पर नहीं रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छियालीस, भारत के प्रथम दलित वर्ग के राष्ट्रपति कौन हैं? भारत के प्रथम दलित वर्ग के राष्ट्रपति कौन? Doctor K R Narayan. Question number सैंतालीस, भारत के किन दो राष्ट्रपति की मृत्यु अपने कार्यकाल के दौरान हुई है? भारत के किन दो राष्ट्रपति की मृत्यु अपने कार्यकाल के दौरान हुई है? उत्तर होगा जाकिर हुसैन व फखरुद्दीन अली अहमद को। जाकिर हुसैन और फखरुद्दीन अली अहमद की मृत्यु जो है राष्ट्रपति पद के कार्यकाल के दौरान हुई है। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, भारत के किस राष्ट्रपति का कार्यकाल सबसे कम रहा है? उत्तर होगा doctor doctor Zakir Hussain. Doctor Zakir Hussain का जो है कार्यकाल, राष्ट्रपति का कार्यकाल सबसे कम रहा है। डॉक्टर जाकिर हुसैन का कार्यकाल 13 मई उन्नीस सौ सड़सठ से 3 मई उन्नीस सौ उनहत्तर तक रहा। लगभग वे दो वर्ष तक जो है राष्ट्रपति के पद पर रहे। और राष्ट्रपति का जो कार्यकाल होता है वो पाँच वर्षों का होता है और इनकी मृत्यु राष्ट्रपति पद के रहते हुए हुई थी, इसलिए जो है इनका कार्यकाल सबसे कम है। क्वेश्चन नंबर उनचास, राष्ट्रपति के पद पर सबसे कम तथा सबसे अधिक आयु में कौन आसीन हुए थे? राष्ट्रपति के पद पर सबसे कम तथा सबसे अधिक आयु में कौन आसीन हुए थे? उत्तर होगा नीलम संजीव रेड्डी तथा आर वेंकट रमन। नीलम संजीव रेड्डी जो है पैंसठ साल की उम्र में जो है राष्ट्रपति बने थे और ये सबसे युवा राष्ट्रपति हैं। और आर वेंकट रमन, राम स्वामी वेंकट रमन जो हैं सतहत्तर वर्ष की आयु में राष्ट्रपति बने थे, ये सबसे वरिष्ठ राष्ट्रपति हैं। क्वेश्चन नंबर पचास, अब तक कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति ने की है? अब तक कितनी बार जो है राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा राष्ट्रपति ने की है? उत्तर होगा तीन बार, उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ इकहत्तर में और उन्नीस सौ पचहत्तर में।
क्वेश्चन नंबर इक्यावन, भारत के प्रथम राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति कौन थे? उत्तर होगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन हैं। क्वेश्चन नंबर बावन, किस देश में राष्ट्रपति केवल एक वर्ष के लिए चुना जाता है? किस वर्ष में, किस देश में राष्ट्रपति केवल एक वर्ष के लिए चुना जाता है? उत्तर होगा स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड में जो है केवल एक वर्ष के लिए राष्ट्रपति चुना जाता है और भारत में राष्ट्रपति पाँच वर्षों के लिए चुना जाता है। क्वेश्चन नंबर तिरपन, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? उत्तर होगा जवाहरलाल नेहरू। पंडित जवाहरलाल नेहरू जो है भारत के प्रथम प्रधानमंत्री हैं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौवन, भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे? उत्तर होगा सरदार वल्लभ भाई पटेल। भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। क्वेश्चन नंबर पचपन, योजना आयोग का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? उत्तर होगा प्रधानमंत्री। योजना योजना आयोग का पदेन अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है। क्वेश्चन नंबर छप्पन, भारत में प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन बने? उत्तर होगा मोरारजी देसाई। भारत में प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन बने? मोरारजी देसाई। क्वेश्चन नंबर संतावन, किस प्रधानमंत्री की मृत्यु उनके कार्यकाल के दौरान हुई थी? किस प्रधानमंत्री की मृत्यु जो है कार्यकाल के दौरान हुई थी? उत्तर होगा पंडित जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री और इंदिरा गांधी। पंडित जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री और इंदिरा गांधी की मृत्यु जो है प्रधानमंत्री कार्यकाल के दौरान हुई थी। क्वेश्चन नंबर अंठावन, दो बार कार्यवाहक प्रधानमंत्री के रूप में किसने कार्य किया? दो बार कार्यवाहक प्रधानमंत्री के रूप में किसने कार्य किया? उत्तर होगा गुलजारी लाल नंदा। क्वेश्चन नंबर उनसठ, प्रधानमंत्री पद पर सबसे कम समय के लिए कौन आसीन रहे? उत्तर होगा चौधरी चरण सिंह। चौधरी चरण सिंह जो है प्रधानमंत्री पद पर सबसे कम समय के लिए आसीन रहे। क्वेश्चन नंबर साठ, सबसे कम उम्र और सबसे अधिक उम्र में भारत के प्रधानमंत्री का पद क्रमशः किसने संभाला? सबसे कम उम्र और सबसे अधिक उम्र में भारत के प्रधानमंत्री का पद किसने संभाला? उत्तर होगा राजीव गांधी और मोरारजी देसाई। राजीव गांधी सबसे कम उम्र में जो है प्रधानमंत्री बने थे। ये 40 वर्ष की आयु में जो है प्रधानमंत्री बने थे और ये सबसे युवा प्रधानमंत्री भी हैं। और मोरारजी देसाई जो है इक्यासी वर्ष की आयु में प्रधानमंत्री बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकसठ, प्रधानमंत्री पद से त्याग पत्र करने वाला पहला व्यक्ति कौन है? प्रधानमंत्री पद से पद त्याग करने वाला पहला व्यक्ति कौन है? उत्तर होगा मोरारजी देसाई। मोरारजी देसाई जो है प्रधानमंत्री पद त्याग करने वाले पहले व्यक्ति हैं। चौधरी चरण सिंह के मतभेदों के चलते जो है इन्होंने प्रधानमंत्री पद को छोड़ना पड़ा। तो हाय गाइज, इस वीडियो में इतना ही। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन के बटन को जरूर दबाएं ताकि आपको अगले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे तेज और सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, thanks for watching, see you next video, धन्यवाद।